नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? लक्ष्मीकांत पार्ट 138 में आपका स्वागत है। Public interest litigation chapter number 29 29 है ये, 138वीं वीडियो है। क्या क्या चीज़ों के बारे में बात करेंगे? Public interest litigation का जो इंट्रोडक्शन है लक्ष्मीकांत में, उसको देखेंगे। मीनिंग क्या है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का, Features क्या है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का, और क्या स्कोप है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का, इसको खत्म करने की कोशिश करेंगे। और अगली वीडियो में हम लोग public interest litigation chapter number 29 को भी लक्ष्मीकांत के खत्म करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो खरीद, ये इस किताब को खरीद लीजिए दोस्तों। चैप्टर ये सिक्स एडिशन है, पांचवा एडिशन भी हो तो भी चलेगा, नहीं है तो नीचे दिए गए लिंक से खरीद सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डॉट सुझाव दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर्स की नोटिफिकेशन और पीडीएफ मिल जाएगी जो करंट अफेयर्स के लेक्चर्स में बनाता हूं आपके लिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प भी कर सकते हैं। तो अगर बात की जाए concept of public interest litigation, ये जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का कंसेप्ट है ये कहां डेवलप हुआ? तो पहली बात है यूएसए में डेवलप हुआ। कब डेवलप हुआ? 1960s में डेवलप हुआ। क्यों डेवलप हुआ? तो under representative groups and interest. Judiciary US में बात कर लीजिए चाहे इंडिया में बात कर लीजिए, एक चीज कॉमन है कि जुडिशरी का एक्सेस केवल उन लोगों को मिल पाता है जो थोड़े वेल ऑफ है, जो थोड़े ऊपर के लेवल पे है। ज्यादातर लोगों को जुडिशरी का एक्सेस ही नहीं मिल पाता, तो एक इनइक्वालिटी टाइप की आ जाती है। तो यूएसए में 1960s में बोला गया कि भाई जो अनरिप्रेजेंटेटिव ग्रुप्स हैं, जो उतना ऊपर नहीं उठ पाए हैं, उनको लीगल रिप्रेजेंटेशन मिल सके, इसके लिए कुछ मैकेनिज्म आना चाहिए। और वो मैकेनिज्म आया पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के थ्रू। तो लॉयर्स जो कि डॉलर्स, लाखों डॉलर की फीस चार्ज करते थे, उनका धंधा बंद करने की कोशिश, क्या बोला गया कि नहीं भाई, जो गरीब तबके हैं उनको भी मौका मिले। तब चूंकि गरीब तबकों के लिए कोई अमीर लॉयर तो केस लड़ेगा नहीं, तो ऑब्वियसली बात है सरकार ने यहाँ पे कुछ लॉयर्स अपॉइंट की और बोला कि भाई आप लीगल सर्विस प्रोवाइड करिए इन लोगों को, और साथ साथ कोर्ट्स को यहाँ पे पीआईएल के थ्रू ये ताकत दी गई कि भाई अगर कोई अंडर रिप्रेजेंटेड ग्रुप, अगर कोई वल्नरेबल ग्रुप आपको अप्रोच करता है इंसाफ के लिए, तो आप उसको इंसाफ दीजिए। पीआईएल के लिए बात करिए तो कौन आ सकता है उन ग्रुप्स में जिनके लिए पीआईएल लेके आया गया? तो गरीब लोग, कंज्यूमर्स जिनकी कोई नहीं सुनता, रशियल और एथनिक माइनॉरिटीज, तो एक कंट्री में जहां पे मेजॉरिटी माइनॉरिटी को दबाती है, जैसे फॉर एग्जांपल पाकिस्तान, लेकिन पाकिस्तान में इस तरीके के मैकेनिज्म्स को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट ही नहीं किया जाता। एनवायरमेंटलिस्ट जो इस बात के लिए लड़ते हैं कि हमारे एनवायरनमेंट को गंदा मत दीजिए, तो इंडिया में भी बहुत कुछ होता है ऐसा। तो पीआईएल अगर आप इंडिया में बात करो तो इंडिया में जो पीआईएल का कंसेप्ट है ये किसकी वजह से आया है? ये जुडिशियल एक्टिविज्म की वजह से आया है सुप्रीम कोर्ट के। सुप्रीम कोर्ट का judicial activism is responsible for bringing the concept of judicial, ये the concept of PIL in India. PIL को इंडिया में अर्ली 1980s में लेके आया गया। कौन कौन इसके पायनियर्स माने जाते हैं इंडिया में? तो जस्टिस वी आर कृष्ण अय्यर और जस्टिस पी एन भगवती पायनियर्स माने जाते हैं पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के। हालांकि जब भी आप पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की बात करो तो ज्यादातर लोगों को सिर्फ पी एन भगवती साहब का नाम पता है, but we are Krishna Iyer साहब का भी काफी इन्वॉल्वमेंट है पीआईएल को आगे लाने में। पीआईएल को social interest litigation, social action litigation, class action litigation भी कहा जाता है।
अब बात करते हैं मीनिंग ऑफ पीआईएल की। देखिए पीआईएल का जो कंसेप्ट था ना, वो लोकल लोकस स्टैंडी का जो कंसेप्ट है, मैंने पहले भी आपके से इसके बारे में बात की, लोकल लोकस स्टैंडी का जो ट्रेडिशनल रूल है इसको रिलैक्स करने के लिए पीआईएल के कंसेप्ट को लाया गया। लोकस स्टैंडी के कंसेप्ट का एक्सटेंशन के बारे में मैंने पिछले वीडियोस में बात की है। लोकस स्टैंडी का कंसेप्ट क्या बोलता है कि भैया अगर जुडिशरी के सामने कोई केस आता है तो अफेक्टेड पार्टी ही जुडिशरी के सामने वो केस लेके आ सकती है। तो जो दो पार्टीज इन्वॉल्व हैं किसी केस में, तो कोई एक अफेक्टेड पार्टी ही जुडिशरी के सामने केस लेके आएगी, ये बोला जाता है लोकस स्टैंडी। पीआईएल ने बोला ये नहीं चल पाएगा। पीआईएल ने बोला कि देखिए जिन लोग के राइट्स वायलेटेड हैं वो अगर नहीं जा पाते हैं जुडिशरी के पास किसी वजह से कि भाई वो गरीब हैं या उनको मालूम ही नहीं कि उनके लिए जुडिशियल कुछ प्रोसेस अवेलेबल है, सोशली या इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज पोजीशन में वो अपने आप से कोर्ट में नहीं जा सकते, उनको डर लगता है, उनके पास पैसे नहीं है, उनको नॉलेज नहीं है, बहुत ही ज्यादा डरे हुए हैं, कुछ भी रीजन हो, तो अगर वो नहीं जा सकते तो लोकस स्टैंडी के कंसेप्ट को रिलैक्स करके ये बोला जा सकता है कि कोई भी spirited citizen, public spirited citizen जो कि सोसाइटी का भला चाहता है, पब्लिक का भला चाहता है, वो उस पर्सन के बिहाफ पे पीआईएल डाल सकता है। ये एक इंडिविजुअल भी हो सकता है या कोई सोशल ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकता है। ठीक है भाई, तो पीआईएल में अंदर कोई भी पब्लिक का मेंबर जिसको ऐसा लगता है कि पब्लिक इंटरेस्ट वायलेट हो रहे हैं या उसके खुद के इंटरेस्ट वायलेट हो रहे हैं, उसके खुद के इंटरेस्ट कहीं ना कहीं पब्लिक इंटरेस्ट के साथ जुड़े हुए हैं, तो भाई वो सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में जाके पीआईएल डाल सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने पीआईएल को किस तरीके से डिफाइन किया है? A legal action initiated, initiated in a court of law for enforcement of public interest or general interest in which public or a class of community have pecuniary interest or some interest by which their legal rights or liabilities are affected. मतलब सुप्रीम कोर्ट ने पीआईएल को एक लीगल एक्शन बताया एक कोर्ट ऑफ लॉ में, जहां पे पब्लिक इंटरेस्ट को इन्फोर्स करने की बात की जाती है, साथ साथ जनरल इंटरेस्ट को भी इन्फोर्स करने की बात की जाती है, और ऐसा इंटरेस्ट जो कि पूरी कम्युनिटी के लिए यूजफुल हो और वो कम्युनिटी को या कम्युनिटी की किसी एक छोटे के हिस्से को या सोसाइटी एज अ होल को लीगल राइट्स प्रोवाइड करे, लायबिलिटीज से बचाए, एटसेट्रा एटसेट्रा। ठीक है दोस्तों, तो भैया रूल ऑफ लॉ को मेंटेन करने के लिए पीआईएल नेसेसरी है, जस्टिस को मेंटेन करने के लिए पीआईएल नेसेसरी है। और कहीं ना कहीं देश का जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्जेक्टिव और देश का कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्जेक्टिव क्या करता है, इक्वल जस्टिस टू ऑल, सबको इक्वलिटी मिलनी चाहिए, एटलीस्ट जस्टिस तो सबको इक्वल मिलना ही चाहिए, उसके लिए पीआईएल इंपॉर्टेंट है। तो vindication of the rule of law, facilitating effective access to justice to socially and economically weaker sections of the society, meaningful realization of fundamental rights, ये है पर्पस पीआईएल के। तो रूल ऑफ लॉ को विंडिकेट करना मतलब रूल ऑफ लॉ को बचाना।
रूल ऑफ लॉ को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट करना। वैसे तो विंडिकेशन का मतलब होता है कि किसी के ऊपर इल्जाम लगने से उसको बचाना, ठीक है ना। तो मतलब कुल मिला के vindication of the rule of law का मतलब ये होगा कि रूल ऑफ लॉ लोगों का अगर बचाना है, लोगों को जस्टिस दिलाना है, तो उसके लिए पीआईएल जरूरी है। सोशली और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जिनके पास इतनी हिम्मत नहीं है कि वो खुद कोर्टों के पास पहुंच सके, उनको पीआईएल के थ्रू जस्टिस दिलाना। साथ साथ फंडामेंटल राइट्स का रियलाइजेशन भी पीआईएल के साथ रिलेटेड है। फंडामेंटल राइट्स का रियलाइजेशन तो इतनी जनरलाइज्ड अप्रोच हो गई, इतना जनरलाइज्ड स्टेटमेंट हो गया, ऑब्वियसली बात है वो पीआईएल के साथ तो एसोसिएट हो ही जाएगा। फिर आगे बात करते हैं Features ऑफ पीआईएल की। देखिए ये जो सेकंड वाली चीज है दोस्तों, Features ऑफ पीआईएल, स्टोरी के फॉर्म में सुनिए। पहला पॉइंट बता रहा हूं आपको लक्ष्मीकांत का। देखिए हमारे देश में और हमारे देश में क्या दुनिया भर में जहां जहां पे भी डेमोक्रेसी है वहां पे लोगों को राइट्स देने की बात की जाती है, और लोगों को राइट्स देने में उनको लीगल राइट्स देना जरूरी है, उनको लीगल मदद देना जरूरी है, और वो लीगल मदद पुअर मासेस के पास पहुंचे तो ही ह्यूमैनिटी के लिए कुछ किया जा सकता है, और उसमें पीआईएल एक मेजर रोल प्ले करता है। दूसरा point, PIL ordinary traditional litigation से बहुत अलग है। ऑर्डिनरी ट्रेडिशनल लिटिगेशन में होता क्या है कि दो पार्टीज के बीच में लड़ाई होती है और दोनों में से कोई एक पार्टी कोर्ट में जाके अपनी दलील रख सकती है। पीआईएल अलग है। पीआईएल में देखिए अगर किन्हीं दो पार्टीज के बीच में लड़ाई हो रही है तो कहीं ना कहीं वो दोनों पार्टीज वेल ऑफ होंगी और एक दूसरे से सामने लड़ सकती हैं, लॉयर हायर कर सकती है। तो मान लीजिए कि एक वेल ऑफ हस्बैंड वाइफ, उन दोनों के बीच में नहीं बन रही है और कुछ प्रॉपर्टी का लफड़ा आ गया, तो वाइफ बोल रही मुझे इतना पैसा दो, या हस्बैंड बोल रहा है मैं एक रुपया नहीं दूंगा, तो उस केस में दोनों पार्टीज एक दूसरे के खिलाफ खड़ी हो गई, लड़ाई हो गई और ये दोनों चले गए कोर्ट में। तो इसको पीआईएल के अंदर नहीं माना जाएगा, इसको एक ऑर्डिनरी ट्रेडिशनल लिटिगेशन माना जाएगा। वहीं पे पीआईएल एक ऐसा लिटिगेशन होता है जहां एक इंपॉर्टेंट पब्लिक पर्पस के लिए कोई भी पब्लिक स्पिरिटेड पर्सन या अफेक्टेड पार्टी पीआईएल के थ्रू जुडिशरी से मदद मांग सकती है। फिर तीसरा point, PIL is brought before the court not for purpose of enforcing the right of one individual against another as happens in ordinary litigation. कहने का मतलब यह है, ऑर्डिनरी लिटिगेशन में पर्सनल राइट्स के लिए भी आप लड़ सकते हो। तो हस्बैंड वाइफ का केस मैंने बताया, ये उनके पर्सनल राइट्स है। तो वाइफ बोल रही है कि मुझे हस्बैंड की इतनी प्रॉपर्टी में इतना पैसा चाहिए, तो ये उस वाइफ का पर्सनल इंटरेस्ट है। ये हो गया ऑर्डिनरी लिटिगेशन। आपका पीआईएल के लिटिगेशन में किसी एक इंडिविजुअल के पर्सनल इंटरेस्ट की बात नहीं होती है, ओवरऑल पब्लिक इंटरेस्ट की बात होती है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि किसी लेबर के खिलाफ कुछ गलत हो रहा है तो उसके लिए पीआईएल फाइल नहीं की जा सकती, लेकिन उस लेबर के खिलाफ गलत हो रहा है, इसको सोसाइटल एक्सप्लॉयटेशन का पॉइंट बता के supreme court as a PIL उसको एंटरटेन कर सकती है। तो ओवरऑल इससे मतलब ये निकलता है जो कि तीसरे और चौथे पॉइंट में दिया गया कि पीआईएल में कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल राइट्स एक बड़े तबके के बचाए जाते हैं।
और किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल लिटिगेशन को या किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल अपील को ज्यादातर केसेस में पीआईएल में सुना नहीं जाता है। जैसे कि मैंने कुछ वीडियोस में आपको बताया था कि मान लीजिए बिहार के आप किसी स्टेशन पे जाओ और वहां पे रेलवेज का ही काम करवाने के लिए कॉन्ट्रैक्टर ने बहुत छोटे उम्र के बच्चों को, 12-13 साल के बच्चों को डिप्लॉय कर रखा हो बड़ी क्वांटिटी में, तो इस तरीके की चीजों को रोकने के लिए आप पीआईएल एंटरटेन कर सकते हो। ओके, तो ये सब बातें बोली गई। और मान लीजिए किसी एक बच्चे को फंसा के रखा गया है और सुप्रीम कोर्ट के पास केस पहुंचता है, तो उस केस में सुप्रीम कोर्ट सीधे सीधे एक अल्टीमेटम इशू कर देगा बिहार के उस डिस्ट्रिक्ट के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को कि तुरंत एक्शन लीजिए। तो ओवरऑल पीआईएल एंटरटेन इसलिए की जाती है ताकि लीगल राइट्स, बेनिफिट्स, प्रिविलेजेस जो कि वल्नरेबल सेक्शन से हमारी कम्युनिटी के, सोसाइटी के, उनको सोशल जस्टिस पहुंचाया जा सके। और उस केस में दोस्तों यहां पे सुप्रीम कोर्ट एक डायरेक्शन इशू कर सकता है स्टेट गवर्नमेंट को या फिर पब्लिक अथॉरिटी जो कि स्टेट के ग्राउंड लेवल पे काम कर रही है, सेंटर के ग्राउंड लेवल पे काम कर रही है कि भैया तुरंत एक्शन लो। ओके, छठा पॉइंट क्या दे रखा है कि भैया ये जो पीआईएल है यहां पे लिटिगेशन लाया क्यों जाता है? लिटिगेशन इसलिए लाया जाता है ताकि अगर सोसाइटी में कोई गलत चीज हो रही हो, कोई एक सेक्शन, कोई एक तबका, कोई एक कम्युनिटी जिसको गलत बात पे दबाया जा रहा हो, तो इस चीज को थोड़ा सुधारा जा सके, थोड़ा सही किया जा सके, इसीलिए पीआईएल का लिटिगेशन लेके आया जाता है। ओके, उसके बाद अगर आप बात करिए तो पीआईएल के रोल में जो कोर्ट्स का इन्वॉल्वमेंट होता है वो बहुत ज्यादा असर्टिव होता है। असर्टिव मतलब कि आप समझ लीजिए प्रोएक्टिव। एक चीज होती है जैसे फॉर एग्जांपल कि आपके सामने कोई इशू आया, आपने एक ऑप्शन तो ये है कि इस इशू को बहुत नॉर्मली हैंडल किया कि चलो इसमें ये, ये कर दो। दूसरा, आपने उस इशू को दिल पे ले लिया, इमोशंस आपके जुड़ गए उस इशू के साथ, तो आप उसमें बहुत ज्यादा असर्टिव हो गए। समझ गए ना असर्टिवनेस। असर्टिवनेस मतलब कि कोर्ट जब पीआईएल सुनता है ना, कोर्ट के दिमाग में एक चीज होती है कि भाई इस चीज को मुझे ठीक से सॉल्व करना है, यहाँ पे एक तबका अफेक्टेड है किसी चीज से और उस तबके को बचाना है। That's why this PIL becomes important. यहां पे ट्रेडिशनल एक्शन से ज्यादा सीरियसली कोर्ट्स इन मैटर को देखता है। उसके बाद आठवां पॉइंट है कि जब पीआईएल की बात होती है ना, तो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स में कुछ रिलैक्सेशन कर सकता है कोर्ट, मतलब प्रोसीजर जो अडॉप्ट होता है एक ट्रेडिशनल जुडिशियल प्रोसीडिंग में, उससे डिविएट कर सकता है कोर्ट अपने आप। तो भाई प्रोसीजर एक केस को एंटरटेन करने का और उस केस को सुनने का, जुडिशरी इसको बदल सकता है। देखिए जब भी ट्रेडिशनल कोई केस लड़ा जाता है, उस ट्रेडिशनल में सेट लीगल प्रेसिडेंट होते हैं। कोई एक केस लेकर आया, कोर्ट की हियरिंग एडजॉर्न हुई, और पीआईएल के केस में सुप्रीम कोर्ट बहुत से रिलैक्सेशन कर देता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर बिहार के एक ट्रेन स्टेशन पे आपको लगता है कि कोई कॉन्ट्रैक्टर जिसको रेलवे का कॉन्ट्रैक्ट मिला उसने 12-13 साल के बच्चे को हैजार्डस एम्प्लॉयमेंट में लगा रखा है, उस केस में केवल आप एक टेलीग्राम, एक चिट्ठी भेज दो सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट अगर चाहे तो उसको भी पीआईएल मान सकता है। बट अगर हस्बैंड वाइफ के अंदर लड़ाई हुई है, ओके, या प्रॉपर्टी को लेके भाई भाई आपस में लड़ रहे हैं, उस केस में चिट्ठी भेज दोगे ना, उसको पीआईएल नहीं माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इंपॉर्टेंस बहुत हद तक डिसाइड करती है कि किस चीज को एज अ पीआईएल एंटरटेन करेगा सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, इंडिविजुअल राइट्स पे कम फोकस होता है पीआईएल में, कम्युनिटी, सोशल, पब्लिक इंटरेस्ट, इन सब तरीके की चीजों पे ज्यादा फोकस होता है आपका पीआईएल का। फिर बात की जाए स्कोप ऑफ पीआईएल की, 1980s में पीआईएल का कंसेप्ट आया और 1998 तक आते आते सुप्रीम कोर्ट ने एक सेट ऑफ गाइडलाइंस बना दी थी, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने बताया था कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स को पीआईएल के थ्रू लिया जा सकता है, कौन-कौन सी चीजों को नहीं लिया जाएगा। इन चीजों को लगातार चेंज किया गया। 1993 में गाइडलाइंस को मॉडिफाई किया गया, 2003 में गाइडलाइंस को मॉडिफाई किया गया, अभी भी चाहे तो गाइडलाइंस को मॉडिफाई किया भी जा सकता है। तो भैया वो चीजें जो कि पीआईएल के अंदर एंटरटेन की जा सकती हैं। पहला, बॉन्डेड लेबर मैटर्स। आपको पता है बहुत जगहों पे लोगों को बिना पैसा दिए या फिर उनके पूर्वजों ने किसी मनी लेंडर से पैसा दिया था, वो पूर्वज मर गए बट आज तक वो उस पैसे को चुका रहे हैं। तो इस तरीके का लेबर जिसको बिना पैसे के शोषणकारी तरीके से दबा के रख रखा है किसी जमींदार ने, जोतेदार ने, पैसे देने वाले ठेकेदार ने, ऐसे केसेस में उसको बचाने के लिए पीआईएल की अपील फाइल की जा सकती है। निगलेक्टेड चिल्ड्रन, जिनको किसी का भी सहारा नहीं है, बिल्कुल सड़कों पे घूम रहे हैं, उनके लिए पीआईएल की अपील फाइल की जा सकती है। तीसरा, non payment of minimum wages to workers, casual workers का एक्सप्लॉयटेशन। कैजुअल वर्कर्स मतलब गिग वर्कर्स, प्लेटफॉर्म वर्कर्स, तो रेडी वाला, ठीक है, ठेले वाला, चाट बेचने वाला, ये सब हो गया कैजुअल वर्कर्स की कैटेगरी में। जो आपके घर में रोज प्लम्बर काम करने आता है, इलेक्ट्रिशियन काम करने आता है, जो आपके घर में मेड्स काम करने आती, they come in the category of casual workers. उसके बाद लेबर लॉस, लेबर लॉस में वो वर्कर्स भी आ जाते हैं जो किसी फैक्ट्री में जाके काम करते हैं, वो हो सकता है टेम्पररी एम्प्लॉयमेंट में हो सकता है परमानेंट एम्प्लॉयमेंट में हो। तो इन सब के राइट्स अगर मेजर बेसिस पर वायलेट होते हैं तो उस केस में भी पीआईएल की पिटीशन को एंटरटेन किया जा सकता है। फिर चौथा पॉइंट क्या दिया जा रहा है कि भाई जेल में अगर किसी कैदी का हैरेसमेंट होता है या फिर जेल में कैदी बहुत लंबे समय से रह रहा है और उसका जो बिहेवियर अच्छा है तो उसको निकालना है, प्रीमेच्योर रिलीज है, 14 साल उसने जेल में काट दिए बट उसकी सजा बड़ी है, तो 14 साल के बाद उसके बिहेवियर के आधार पर उसको छोड़ना, किसी की जेल में मान लीजिए डेथ हो गई, तो इन सब चीजों से रिलेटेड भी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल की जा सकती है। फिर मान लीजिए किसी केस में पुलिस कोई कंप्लेंट को नहीं रजिस्टर कर रही है, या फिर पुलिस किसी को हैरस कर रही है, या फिर पुलिस किसी को कस्टडी में रख के मार रही है, तो इन चीजों से रिलेटेड भी पीआईएल एंटरटेन किया जा सकता है। फिर सिक्स पॉइंट पे अगर बात की जाए, वुमेन के खिलाफ एट्रोसिटीज हो रही है, तो भाई एक नई नवेली लड़की शादी करके कहीं पे गई और उसको हैरस किया जा रहा है, उससे पैसा मांगा जा रहा है, डाउरी मांगी जा रही है, ओके, तो ब्राइड बर्निंग, अब फॉर्चुनेटली आज की डेट में ये केसेस थोड़े कम हो गए, बट नाइनटीन एटीज़, नाइनटीन एटीज़, नाइनटीन सेवेंटीज़ का जो एरा था भैया, दहेज के नाम पे लेडीज को जला दिया जाता था कि तुम दहेज लेके नहीं आई, तुमने मेरे हस्बैंड को स्कूटर नहीं दिलाया तो तुमको जला देंगे, ठीक है। तो इस तरीके के बेवकूफ टाइप के लोग हुआ करते थे उस टाइम पे। तो ऐसे केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ठीक है भाई पीआईएल हम सीधे सीधे एंटरटेन करेंगे। अनफॉर्चुनेटली आज की डेट में भी ऐसे केसेस हो रहे हैं। फिर भाई सेवन पॉइंट क्या दे रखा है कि मान लीजिए विलेजर्स में किसी विलेज ने ये इल्जाम लगाया कि दूसरा विलेज उनका शोषण करता है, और रूरल इंडिया में कास्ट के आधार पर आज की डेट में भी ये होता है कि भैया ऊंची जात वालों का गांव है, नीची जात वालों का गांव है, और ऊंची जात वाले नीची जात को परेशान करते हैं। अभी इस तरीके की दकियानूसी ख्याल तो फालतू की चीजें आज की डेट में भी होती हैं। तो उस केस में भी पीआईएल को फाइल किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट में। फिर इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन, अगर मान लीजिए कोई कंपनी जरूरत से ज्यादा एनवायरनमेंट का पॉल्यूशन कर रही है, पानी गंदा कर रही है, एनवायरनमेंट गंदा कर रही है, तो उस केस में उस कंपनी के कामों को रोकने के लिए भी पीआईएल को फाइल किया जा सकता है। फूड एडल्टरेशन को, तो गलत तरीके से पल्सेस का प्रोसेसिंग हो रही है, राइस की प्रोसेसिंग हो रही है, राइस फोर्टिफिकेशन में गलत एलिमेंट्स मिनरल्स मिलाए जा रहे हैं चीज़ों को सस्ता करने के लिए, तो उसके अगेंस्ट पीआईएल फाइल हो सकती है। नेशनल हेरिटेज और कल्चरल को नुकसान किया है, पहुंचाया जा रहा है अगर डायरेक्टली या इनडायरेक्ट तरीके से, तो उसके खिलाफ पीआईएल फाइल हो सकती है। फॉरेस्ट वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए, पब्लिक इंपॉर्टेंस की चीज़ों को बचाने के लिए, फैमिली पेंशन को बचाने के लिए, राइट विक्टिम्स के लिए पिटिशंस, उसके लिए, तो मतलब कि एक दंगा हुआ, मॉब निकला, मॉब ने 10-12 लोगों को मार दिया, उनकी फैमिली में बहुत सारे लोगों को चोटें आ गई, तो इस रिस्पेक्ट से जो पीआईएल से उनको भी एंटरटेन कर सकता है सुप्रीम कोर्ट। क्या क्या चीजें एंटरटेन नहीं की जा सकती, तो भैया लैंडलॉर्ड टेनेंट मैटर, तो भैया एक किराएदार 2 साल से जमा हुआ है घर में, भैया वो किराया नहीं दे रहा है, ठीक है, और उसको निकाल नहीं पा रहा है लैंडलॉर्ड, तो इस तरीके के मैटर्स आप रेगुलर जो जुडिशियल प्रोसीजर है उससे करिए, आप इसको पीआईएल की तरह लेके नहीं आ सकते। दूसरा, पेंशन और ग्रेचुटी के जो मैटर्स हैं, service related matters of central government, state government, ये पीआईएल के थ्रू नहीं आते। सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए तो अलग से ट्राइब्यूनल्स बनाए गए, central administrative tribunal under article 323 A, तो ये मैटर्स उधर चले जाएंगे। फिर भैया central government, state government departments या लोकल बॉडी डिपार्टमेंट्स के खिलाफ कोई कंप्लेन हो, अभी सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के अगेंस्ट कोई अपील है, और इससे पहले जो मैंने 1 से लेके 10 तक के जो पॉइंट्स बताए थे, तो 1 से लेके 10 तक के जो पॉइंट्स थे जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि पीआईएल को एंटरटेन किया जा सकता है, अगर उससे रिलेटेड कोई मैटर आ जाता है केंद्र की सरकार के अगेंस्ट या राज्य की सरकार के अगेंस्ट या लोकल बॉडी की सरकार के अगेंस्ट, तो उस केस में उस मैटर को एज अ पीआईएल एंटरटेन किया जा सकता है। इन 10 के अलावा आता है तो पीआईएल को एंटरटेन नहीं किया जाएगा, फिर उसको नॉर्मल जो जुडिशियल प्रोसीजर है उसके थ्रू एंटरटेन किया जाएगा। मेडिकल कॉलेजेस में दाखिला, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में दाखिला, ये भी आपके पीआईएल के अंदर नहीं आएगा। हाई कोर्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट में अगर बहुत साल से केस पेंडिंग है, उस केस को प्रोएक्टिव बेसिस पे जल्दी टेकअप करने के लिए भी पीआईएल को एंटरटेन नहीं किया जाएगा। ओवरऑल पीआईएल के कुछ प्रिंसिपल्स को मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। पीआईएल को एडमिट करने के लिए क्या गाइडलाइंस है ये भी मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। So thank you for watching friends, I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। Good bye.